दोस्तों सेट चौवन है और इसमें दोस्तों आप लोगों से पॉलिटी का 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया गया है, जो कि आपके एसआई और कांस्टेबल एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। अगर दोस्तों आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे Telegram ग्रुप में जुड़ जाइए, वहां पर आप लोगों को पीडीएफ सारा भेज दिया जाता है, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, पहली बार संघीय संरचना भारत को किस अधिनियम द्वारा दी गई? अब देखो दोस्तों, संघीय संरचना की बात हुई है तो भारत के किस अधिनियम द्वारा दिया गया है, तो वो है अधिनियम 1935। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगर दोस्तों हम बात करें भारतीय संविधान के बारे में तो भारतीय संविधान में लगभग 200 से ज्यादा अनुच्छेद दोस्तों जो है वो इसी अधिनियम से भारत को प्राप्त हुए हैं। जैसे मैं कुछ यहाँ पर बात करूं, कुछ एग्जाम्पल की बात करूं दोस्तों, तो संघ सूची, उसके बाद दोस्तों राज्य सूची, समवर्ती सूची, उसके साथ ही साथ दोस्तों संघीय न्यायालय की स्थापना, उसके बाद केंद्रीय रिजर्व बैंक की स्थापना, सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का विस्तार, उसमें आंग्लो भारतीयों को उसमें स्थान दिया गया, ईसाइयों, यूरोपियों एवं हरिजनों को भी इसमें शामिल किया गया। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है अधिनियम 1935 की कि इसमें दोस्तों इसी अधिनियम से लगभग भारतीय संविधान में 200 से ज्यादा अनुच्छेद लिए गए हैं, सीधा इसी अधिनियम से उठा करके। तो दोस्तों अधिनियम 1935 काफी महत्वपूर्ण है हमारे संघीय संरचना के लिए। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कहां लोकतंत्र नहीं है? यहां पूछा जा रहा है कि लोकतंत्र कहां नहीं है। अमेरिका, नॉर्वे, भारत, चीन। दोस्तों सही जवाब होगा इसका चीन, option number D. Option number D, चीन में जो है लोकतंत्र नहीं है, लेकिन अमेरिका, नॉर्वे और भारत में जो है लोकतंत्र यहाँ स्थापित है। ठीक है दोस्तों, चीन में लोकतंत्र नहीं है तो चीन में क्या है? तो चीन में दोस्तों आपके साम्यवादी है। क्या है? तो साम्यवादी जो है दोस्तों चीन में क्या है? साम्यवादी है। ठीक है, तो इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर सकते हो। ठीक है, साम्यवादी में क्या होता है? तो इसमें सभी शक्तियां जो दो, दोस्तों होती है वो किसी एक पार्टी में निहित होती है, यानी कि सारी शक्तियां एक पार्टी में निहित होती है। जैसे कि भारत में क्या है, एक कांग्रेस भी है और एक बीजेपी भी है, तो दोनों को आप अलग-अलग वोट दे सकते हो, दोनों को आप अलग-अलग कर सकते हो, दोनों को अलग-अलग शक्तियां होती है। लेकिन चीन में ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो साम्यवादी है और उसकी पूरी शक्तियां जो है एक ही पार्टी में निहित है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसमें सिद्धांत और व्यवहार में बहुत बड़ा अंतर होता है? किसमें सिद्धांत और व्यवहार में सबसे बड़ा अंतर होता है? अध्यक्षीय शासन प्रणाली में, फांसीवादी शासन प्रणाली में, या संसदीय शासन प्रणाली में, या समाजवादी शासन प्रणाली में? अगर दोस्तों हम यहाँ बात की है सिद्धांत और व्यवहार में बहुत बड़ा अंतर होता है, तो दोस्तों वो है संसदीय शासन प्रणाली में, और इसका एग्जाम्पल हम भारत से आप लोगों को समझाने वाले हैं।
अब देखो दोस्तों, संसदीय शासन प्रणाली में क्या होता है, राष्ट्रपति क्या होता है, सबसे ऊपर होता है। लेकिन दोस्तों अगर राष्ट्रपति के नाम पे ही यहाँ सारा काम करवाया जाता है, भारत में क्या होता है, राष्ट्रपति के नाम से ही सारा कार्य यहाँ पर करवाई जाती है, लेकिन राष्ट्रपति जब कोई कार्य करता है तो वो किससे करता है, मंत्रिपरिषद के सलाह से करता है। और मंत्रिपरिषद के प्रमुख कौन होते हैं, तो हमारे प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों नाम तो इनका होता है राष्ट्रपति का, लेकिन कार्य कौन करता है, प्रधानमंत्री करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों सिद्धांत है कि राष्ट्रपति प्रमुख है, लेकिन व्यवहार किसका है, तो प्रधानमंत्री का है। तो सबसे बड़ा अंतर होता है संसदीय शासन प्रणाली में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आ, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अध्यक्षीय शासन की व्यवस्था विशेषताएं हैं। यहाँ दोस्तों अध्यक्षीय शासन की विशेषताएं पूछा जा रहा है, तो लोगों की स्वतंत्रता का संरक्षण करना, नीतियों की शीघ्र लागू करना, सरकार का अस्थायित्व या उपयुक्त सभी। देखो दोस्तों, मैंने आप लोगों को प्रीवियस वीडियो में बताया और ये राजनीतिक शास्त्र पॉलिटी के ये थर्ड वीडियो है और मैंने पार्ट टू में और पार्ट वन में आप लोगों को इसके बारे में पूरा जिक्र करके बताया है, तो उस वीडियो को नहीं देखो तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा। आपको यहाँ से काफी कॉन्सेप्ट, अध्यक्षीय शासन व्यवस्था, एकात्मक शासन व्यवस्था, संघीय व्यवस्था, ये सारा क्लियर उसमें हो जाएगा। ठीक है, तो देखो दोस्तों अध्यक्षीय शासन की विशेषता यहाँ बताई जा रही है, तो दोस्तों उपयुक्त सभी होगा। एक अध्यक्षीय शासन व्यवस्था में लोगों को स्वतंत्रता का संरक्षण करना होता है। अगर मान मैं बोलूं यहाँ पर अध्यक्षीय शासन व्यवस्था किस देश में चलती है, तो वो आपके यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में चलती है। ठीक है, यहाँ क्या होता है, लोगों की स्वतंत्रता का संरक्षण होता है, नीतियों को शीघ्र लागू किया जाता है, सरकार का अस्थायित्व होती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था। अब देखो दोस्तों, प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन यहाँ पूछा जा रहा है कि प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन जो है वो कब किया गया था, तो इसका सही जवाब होगा 1921 ईस्वी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, प्रथम केंद्रीय विधानसभा या विधानमंडल का जो गठन हुआ था 1921 ईस्वी में किया गया था और इसका प्रावधान जो किया गया है दोस्तों वो भारत सरकार अधिनियम 1919 ईस्वी में किया गया है। ठीक है, 1919 ईस्वी के जो अधिनियम था भारत सरकार अधिनियम, उसमें इसका प्रावधान पूरी तरीके से यहाँ पर किया गया है। ठीक है, अब इसकी क्या मुख्य विशेषताएं होती है केंद्रीय विधानसभा की, तो इसके बारे में आपको बता दूं। इसमें क्या होता है दोस्तों, प्रांतों में द्वैध शासन की स्थापना हुआ था। प्रथम केंद्रीय विधानसभा में 145 सदस्य थे। सदस्यों की संख्या भी आप लोगों को याद रखना होगा। ठीक है, कहीं आपके एग्जामिनेशन में कहीं ये भी पूछ दिया कि प्रथम केंद्रीय विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो वहां पर आप चुप ना हो जाओ, इसके लिए 145 को भी नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि केंद्रीय विधानमंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन था। देखो दोस्तों, केंद्रीय विधानमंडल का प्रथम अध्यक्ष यहाँ पर पूछा जा रहा है और यहाँ दोस्तों ऑप्शन भी दिया जा रहा है सच्चिदानंद सिन्हा, गणेश वासुदेव मालवंकर, विट्ठल भाई पटेल और राजेंद्र प्रसाद।
दोस्तों जो केंद्रीय विधानमंडल का प्रथम अध्यक्ष थे वो थे विठल भाई पटेल, जिसकी स्थापना प्रथम केंद्रीय विधानमंडल की जो स्थापना हुआ था 1921 ईस्वी में हुआ था, उसके प्रथम अध्यक्ष जो दोस्तों थे वो विठल भाई पटेल थे। ठीक है, एक नाम और आता है फ्रेडरिक वाइट का। किसका दोस्तों? फ्रेडरिक वाइट का एक नाम आता है। ठीक है, फ्रेडरिक वाइट का ये प्रथम अध्यक्ष थे केंद्रीय विधानमंडल का। ठीक है, फ्रेडरिक वाइट, तो इनका भी नाम आप लोग याद रखिएगा। ये अंग्रेज अंग्रेज के थे और जो वल्लभ विठल भाई पटेल थे वो आपके भारतीय थे, भारतीय प्रथम अध्यक्ष थे। अगर यहाँ दोस्तों फ्रेडरिक आता तो आप यहाँ पर फ्रेडरिक इसका सही जवाब मारते, ठीक है, लेकिन यहाँ पर विठल भाई पटेल आया है तो विठल भाई पटेल इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। ये पहले भारतीय थे अध्यक्ष। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि स्थानीय सरकारों का आधार क्या है। देखो दोस्तों, स्थानीय सरकारों का यहाँ आधार पूछा जा रहा है, तो स्थानीय सरकार का आधार क्या होता है? लोकतंत्र होता है। लोकतंत्र यानी कि जनता का शासन करना, ठीक है, स्थानीय सरकारों का आधार होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है। अब देखो दोस्तों, काफी महत्वपूर्ण सवाल आप सभी के सामने यहाँ पर आया है। सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणाएं किस देश से लिया गया है? अब आप लोग इसका जवाब कमेंट सेक्शन में बताइए। ठीक है, अब देखो दोस्तों, अगर सर्वसत्ता यहाँ संसद की बात आई है, अवधारणा किस देश से लिया गया है, तो ये आपके इंग्लैंड से लिया गया है। अब देखो दोस्तों, इंग्लैंड से क्या-क्या लिया गया है इसके बारे में हम थोड़ा विशेष जानकारी लेते हैं। ठीक है दोस्तों, इंग्लैंड से आपको संसदात्मक शासन प्रणाली लिया गया है, एकल नागरिकता लिया गया है और विधि निर्माण प्रक्रिया है। ये तीन जो पॉइंट है दोस्तों आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा इंग्लैंड से संबंधित। फिर से मैं यहाँ रिपीट करता हूं दोस्तों, जो सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणाएं हैं वो आप सभी का इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन से लिया गया है और यहाँ संसदात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता, विधि निर्माण प्रक्रिया, ये यहाँ से इंग्लैंड से लिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुछ इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर कि भारतीय संविधान के मूल अधिकार को किस देश से, किस संविधान से लिया गया है। अब देखो दोस्तों, भारतीय संविधान के मूल अधिकार, मूल अधिकार जो है वो किस देश से यहाँ पर लिया गया है, तो दोस्तों ये जो है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए से लिया गया है। अब यूएसए काफी महत्वपूर्ण रहेगा हमारे लिए, क्यों? क्योंकि दोस्तों यूएसए से और भी कुछ ऐसे टर्म है जो लिए गए हैं, जैसे कि हमारा मौलिक अधिकार हो गया यानी कि मूल अधिकार हो गया, उसके बाद न्यायिक पूर्णावलोकन हो गया, संविधान की सर्वोच्चता हो गया, न्यायपालिका हो गया, न्यायपालिका की स्वतंत्रता हो गया, निर्वाचित राष्ट्रपति और उसके महाभियोग, राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की विधि और वित्तीय आपात, सबसे इंपॉर्टेंट वित्तीय आपात जो है दोस्तों वो आप सभी का कहां से लिया गया है, वो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से ही लिया गया है। ठीक है, चलिए दोस्तों इसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन देखते हैं, काफी महत्वपूर्ण रहेगा।
दोस्तों अगला प्रश्न है कि भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से लिया गया है। अब देखो दोस्तों, भारत में एकल नागरिकता यहाँ पूछा जा रहा है, तो भारत में जो एकल नागरिकता का अवधारणा है वो इंग्लैंड से लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अभी मैंने इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन से आपको रिलेटेड बताया कि ब्रिटेन से जो संबंधित जितने भी अवधारणाएं लिए गए हैं वो कौन कौन से हैं, तो संसाधनात्मक, संसाधनात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता और विधि निर्माण प्रक्रिया, ये तीनों जो है दोस्तों आपके इंग्लैंड से लिए गए हैं, जो कि महत्वपूर्ण है आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो जो भारत के संविधान के विदेशी स्रोत है वो याद रखना है, आपके एक नंबर का प्रश्न आपके हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि का शासन की संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की विशेषताएं हैं? तो ऑप्शन ब्रिटेन, यूएसए, फ्रांस या स्विट्जरलैंड। दोस्तों अगर इसका सही जवाब की बात करें, विधि की शासन की संकल्पना जो है दोस्तों वो ब्रिटेन से लिया गया है। अब विधि के शासन की मतलब क्या होता है दोस्तों, तो मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ दोस्तों, विधि के शासन जो है, विधि का शासन है दोस्तों, इसका अर्थ होता है विधि के समक्ष समता, ठीक है। अब विधि के समक्ष समता का मतलब क्या होता है, तो दोस्तों इसका मतलब ये होता है विधि जो है सर्वोपरि है तथा वो सभी लोगों के समान रूप से लागू होती है, ठीक है। जितने भी लोग हैं सबके लिए कानून जो है वो बराबर होगा। मोटा मोटी आप विधि के शासन का मतलब ये समझ लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर कि भारतीय संविधान में मजबूत केंद्र के साथ संघीय प्रणाली कहाँ से ली गई है। आप देखिए दोस्तों यहाँ संघीय प्रणाली की बात आई है तो संघीय प्रणाली कहाँ से लिया गया है, तो दोस्तों संघीय प्रणाली आप सभी का कनाडा से लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर कि भारतीय संघवाद निकट है, यानी कि भारतीय को जो संघवाद है दोस्तों वो लगभग किस कहाँ से लिया गया है और किसके जैसा ये भारतीय का जो संघवाद है वो समझ में आता है और दिखता है। देखो दोस्तों इसका सही जवाब होगा कनाडा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। भारतीय संघवाद जो है दोस्तों कनाडा के निकट है और दोनों में सशक्त केंद्र के साथ संघीय शासन प्रणाली भी यहाँ पर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ हुआ है। अब देखो दोस्तों यहाँ संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ हुआ है, ये शब्द आखिर लिया भी गया है या नहीं लिया गया है ये भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों संविधान में कहीं भी नहीं इस शब्द का जिक्र किया गया है, लेकिन हाँ एक छोटा सा शब्द का जिक्र यहाँ किया गया है कि भारत जो है दोस्तों वो किसका संघ है, तो राज्यों का संघ है, ठीक है। किसका संघ है, तो राज्यों का संघ भारत है, ठीक है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है, संघीय शब्द का कहीं जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन हाँ एक जिक्र किया गया है कि भारत जो है राज्यों का संघ है। ये आप सभी का अनुच्छेद आर्टिकल एक में दोस्तों यही कहा गया है कि भारत जो है राज्यों का संघ है, इसके अलावा और कहीं भी संघीय शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का आखिरी प्रश्न को देखते हैं।
दोस्तों अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी केंद्रीकृत सरकार की विशेषताएं नहीं है। अब देखो दोस्तों यहाँ केंद्रीकृत सरकार की बात किया जा रहा है, तो केंद्रीकृत सरकार की विशेषताएं नहीं होती है दोस्तों, वो होती है न्यायिक समीक्षा। बाकी निर्भर राज्य ये सही है, एकल सरकार ये भी इसकी विशेषताएं होती है, लचीला संविधान ये भी इसका विशेषताएं होती है। अब इसका एग्जाम्पल कौन सा कंट्री है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं, ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन और न्यूजीलैंड, ठीक है, ब्रिटेन और न्यूजीलैंड जो है दोस्तों इसका दो एग्जाम्पल है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर न्यायिक समीक्षा नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये था सेट चौवन Bihar police sub inspector and constable exam 2019 के लिए और 15 पॉलिटी के क्वेश्चन थे। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर आपने वीडियो लास्ट तक देखा है तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और हाँ दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram ग्रुप में जुड़ जाइए, यहाँ पर आप सभी को रेगुलर पीडीएफ मटेरियल यहाँ प्रोवाइड कराई जाती है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।